Hello dear students and parents, देखिए 10th के result अचानक से आए, अभी तक date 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 की अपने इंतजारी कर रहे थे और आज ये result आपके सामने आ ही गए है तो देखिए ये सबसे पहले update मैं लेकर आया हूँ, again मेरा source twitter handles ही होते है journalist के तो देखिए 10th के result का पूरा statistics इस वीडियो में आपको मिलेगा देखिए फटा फट से देखिए इस बार जो number of schools से last year 20,387 schools का result था, इस बार 21,467 schools का है number of regular candidates registered थे 21,50,608 जिसमें से 36,000 private candidates से total regular candidates 21,13,000 थे जिसमें से 20,97,000 का result आया है और 16,639,16639 students का result अभी process में है इस 20,97,000 students में से 20,76,000 students पास हुए है मतलब 99,04% that is the passing percentage overall different region wise आप देख सकते हैं त्रवेंदरम almost 100% टच कर रहा है हमारा जमेर region 5th position पे है जिसमें 99,88% students qualify हुए है और detail लेखे हैं अगर आपन जो main details और आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी second page पे यह foreign candidates और यह सारी details है I don't think it is that important for you girls हर बार की तरह better करती है वो हमेशा ही है boys का pass percentage 98.89 है girls का 99.24 है okay JNV और यह सारे देख सकते हैं अब सबसे ज़्यादा जिसमें सबका interest है कितने students के 90% से ज़्यादा और कितनों के 95% से ज़्यादा यह data आप सबको बहुत इंतजार रहता है मुझे भी इंतजार रहता है इसी data में तो देखिए data आपके सामने यहाँ screen पे नजर आ रहा है देखिए इस यह 95% से ज़्यादा नंबर लाने वाले कितने students है आपके सामने देखिए यह slide पे पोडो में आपको दिख रहा है 57,824 तो 20,97,000 students में से 57,824 that is 2.76% of the total students 95% यह उससे ज़्यादा माक्स लाएं 12 से तो कम है बढ़ हां यहाँ देखिए last year कितना data था last year dip आया था देखिए 2019 में 57,000 students है अबके number of students कम थे इस साल registered students ज़्यादा है तो 2019 में 57,000 बच्चों के number थे 95% से ज़्यादा last year कम किया था 41,804 students के थे इस year भी अगें 57,824 students 95% यह उससे ज़्यादा लाए है और कितने ऐसे student है 90 से 95% के बीच लाए है वो है 2,960,000 तो लगबग 2,00,000 students लेके आया है 90 से 95% तो अगर मैं total अब करूँ so it is 2,57,000,000 और you effectively you can say 2,58,000,000 students 2,58,000,000 students 90% से ज़्यादा लाए है effectively अगर मैं इसको total up करूँ तो लगबग मेरे साब से यारा है यह साड़े यारा से भी ज़्यादा होगा 12% से भी ज़्यादा 12% से भी ज़्यादा चातरों के 90% से ज़्यादा माक्स है इस year last year देखें तो last year 90 से 95 नी total 90 से ज़्यादा का data था 1,84,358 तो इस year वो 2,58,000 पर पहुच गया अच्छा कासा जम्प है वो होना ही था जब schools को बोला गया था last three years में best year लेना तो यह performance एक्सपेक्टेट थी 2019 में 2.2 lakh students के 90% से ज़्यादा थे इस बार उससे भी ज़्यादा है इस बार आप overall लेखिए 2,58,000 students 90% से ज़्यादा और 57,000 students 95% से ज़्यादा अब देखते हैं इसमें भी क्या होता है results on the face of it लग रहा है अच्छा है बचों के marks हैं अच्छे हैं 90% से ज़्यादा बहुत है 95% से ज़्यादा इतने नहीं मिलेंगे मिलने भी नहीं चाहिए तो यह अभी तक की latest update जो सबसे important data यह ही है वापस से देखिए 95% 90% अभी भी आप dissatisfied है तो यहाँ भी मुझे लगता है 12 की तरह है यहाँ पर भी कुछ scheme आएगी कि आप इस exam दे सकते हैं बट अभी के लिए 99.04% is the passing percentage and the students getting 95% and above are 2.76% of the total and between 90 to 95% is 9.58% so you approximately have more than 12% students scoring 90% or more in this examination अब बागी country top of अगर है CBSC की तरफ से declare होगा नहीं जैसे से articles में आपको मिलेगा आप देख सकते हैं होगा कुछ update if it feels necessary I'll be coming up with that too so thanks for watching और हर बाल की तरह latest update stats के साथ यहीं आपको मिलेगी thanks for watching